रोमान चौर रहश्य वकील की बीवी उस मंगलवा को जब ग्रेशी अपने घर से निकली आकाश बिलकुल साफ था और सुर्द चमक रहा था इतनी गर्मी भी नहीं थी उसने दर्वाजे का लॉक एक बार फिर से चेक लिया और चलते हुए उस तरफ चल दी जहां उसकी चमच काल उसके पती न उसके पचासने जनम दिन पर उपार में दी थी काल में बैटने से पहले ग्रेशी ने एक बार फिर से अपने घर की तरफ देखा निले आकाश की प्रस्ट भूमी में उनका दो मंजिला लाल इटों से बना विला शांदार दिख रहा था ग्रेशी को अपने कालनी कंपनी के पार्टनर बने थे वो विला एक बड़ी स्टेट में था उस स्टेट में बहुत से डॉक्टर वकील और व्यापारी रहते थे उसके घर के पच्चमी भाग में एक मनी प्लांट की लता उसके घर की दिवार पर चड़ रही थी ग्रेशी ने उसको देखकर ला था और उसको देरी हो रही थी उसको जल्दी भी वहाँ पहुंचना था वो कार में बैठ देए और कार चाले कर दिया अचानक उसने देखा कि पार्किंग छेत्र में एक सफेद कार आकर रुपी थी उसमें से एक पुलीस वाला निक्रा वो ठिकना था पर उसका पेट ब अभी वही थी ग्रेसी ने कार के दर्वाजे पर जुकते हुए उसने पूछा क्या आप इन ग्रेसी देसाइन उसकी आओज एक दब सपात थी ना कोई भावना और ना कोई मिठास ग्रेसी ने इस सार रुपना कर बताया कि वो ही ग्रेसी थी कुछ दर शानत रहने के बाद उसने अपना चश्मा उतार दिया. अब उसके आँखों में देखने के बाद ग्रेशी को लगा कि वो गलत थी क्योंकि उसके आँखों में भावना थी. उसके आँखों में दुख दिख रहा था. उसने कहा, मैं इंस्पेक्टर दीपक हूँ. मैं वर्षवा ब्रांच में काम करता हूँ. वो ग्रेशी को अपने बारे में कुछ यादा ही बताने लगा. ग्रेशी के उसका परचे पत्र बहुत ध्यान से देखा और फिर सारी ला दिया. उसने कुछ भी नहीं का. वो नहीं जानती थे कि वो पुलीस वाला उसके पास क्यों आया था? ग्रेशी को कभी भी पुलीस को कोई भे नहीं होता था क्योंकि उसके पती शेहर के सबसे नामी वकीर थे और उनके समन्द बड़े-बड़े अफसरों और मेताउं से थे. पुलीस वाल ने अपनी गले को साफ करते हुए का शिर्मति द्रसाई, अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो आपके लिए सुख़द नहीं होगा. चार अफ़ते पहले मैंने एक जासूस को अपनी पत्नी की निगरानी करने को कहा था. कुछ दिन पहले मेरे उस जासूस ने आकर मुझको बताया कि मेरी पत्नी आध्या कपूर का किसी से प्रेंपरसंग चल रहा है. क्या आपको नाम आध्या कपूर कुछ जाना पैचाना सा लगए है? शिर्मति ग्रेशी देशाई. ग्रेशी ने सारी लाकर का जी नहीं, मैं किसी आध्या कपूर को नहीं जानती. पुलिस अध्या का, आध्या कपूर आपके पती के दफ्तर में ही काम करती है. उसने अपने होटों को भीचते हुए का, जी शिर्मति देशाई, मेरी पत्नी का आपके पत्ती से प्रेंपरसंग चल रहा है. ग्रेशी ने सारे इलाकर इंकार कर दिया कि वो इसके बारे में कुछ नहीं जानती थी. पुलिस अध्या कर ने अपनी बगल में दवाई हुई, फाइल निकालकर हाथ में लेते हुए कहा, पिछले चार हफ्ते में मेरी पत्नी और तुम्हारे पती पेड़ोडा के एक होटल में मिलते हैं, होटल का नाम है सिटी स्काई होटल, वो तुम्हारे हफ्ते में कम से कब दो बार चार से छे बज़े के बीच वहाँ मिलते हैं, और एक कमरे में ही रहते हैं तुम्हारे पती वो इस होटल के मेंबर है उनको हर बार वही कमरा भी दोता है मेरे जासुस ने वहाँ एक कैमरा लगा दिया था मैं हरान था कि ऐसे कौन सा कानुनी काम वहाँ करते हैं मेरे जासुस ने मुझे सीधी लाकर दे दी है ग्रेशी मनी मन में सोचने लगी कि ये ठीक था कि उसके पती वो सोटल के मेंबर थे और अफ़ते में दो दिन वो देरी से घरब वापिस भी आते थे क्या ये पुलिस अफसा सच क्या रहा था वो बहुत ही गंभीता से सोचने लगी और कुछ देर तक चुपी रही दिपक फिर से बोलने लगा आज मैं अपनी पत्नी को ये सीडी दिखाने वाला हूँ और उसको तलाप लेने पर बात दे कर दूँगा लेकिन फिर मैंने सोचा कि मैं बिना कुछ कमाए उसको ऐसे ही कैसे जाने दे सकता हूँ तुम्हारे हरामी पती ने मेरी शादी बरबाद कर दिये अब मुल दे तो उसको देना ही होगा उसने फाइल ग्रेसी को देते हुए का सीडी फाइल के अंदर ही है साथ ही मैंने रकम भी लिख दिये एक चिठी भी है तुमारे पती के लिए ग्रेसी कुछ देता को स्वाइल को देखती ही रही मैं नहीं जानती कि हमें क्या करूँ मेरे लिए तो ये एक भयानत सच्चाई है मुझे तो विश्वासी नहीं हो रहा है दीपक ने सर धुगा कर का मुझे माफ कीजिए गए श्रीमती ग्रेसी देसाई आपकी कोई भी गलती नहीं है मैं तो सिर्फ आपको बताना चाहता था पर मैं आपके पती को भी सज़द दना चाहता हूँ उसको मुझे तो चुकाना ही होगा मैं कल फिरा हूँगा वो कुछ और बाते बताने के बाद चला दे हो ग्रेसी कार से बाहरा गी और उस फाइल को अपने हाथों में थामे वापिस अपने घर की तरफ चल दी घर के अंदर आजाने के बाद उसने फाइल के कागजों को देखना शुरू किया उसने फोन करके ब्यूटीशन के साथ अपना कारिकरम इस थगित कर दिया घर का दरवाजा अंदर से बंद करने के बाद उसने सीडी चालू कर दी उसके होशे होगे उस वीडियो में उसके पती थे वो और एक औरत नगन अस्था में बिस्तर परते ग्रेशी ने अपने पती का चेहरा तो नहीं देखा परन्तू उनकी पीठ और उनके शरीप पर बच्पन के दागों से उसने पहसान लिया कि वो उसके पती ही थे वो उस औरत को नहीं पहचान सके वो औरत मस्तर में बहुत खुबसूरत थी उसने वीडिया पूरा लिखा उसने दोनों की आवाजें भी सुझी उसको विश्वास ही नहीं हो रहा था कि उसके पती उसके साथ ऐसा भी कर सकते थे कुछ दिया के बाद वो रसाई में जाकर अपने लिए कप कॉफी लियाई और टेलिविजिन के सामने बैढ़ गए वो इस वीडियो को फिर से देखना चाहती थी वो पूल रूप से खंडित हो चुकी थी वो नहीं जानती थी कि वो आगे क्या करने वाली थी फिर भी उस तो सोचा के किसी न किसी तरह उस समस्या का हल तो ढूनना ही था वो देरे देरे कॉफी पिने लगी शाम कोई इस्पेक्टर दीपक उसकी पत्नी आद्या से साफ बात करने वाला था उसको अगले ही दिन पैसे चाहिये थे क्रेशी को कुछ तो करना ही था वो गंभीकता से सोचना लगी कुछ देर के बाद वो उटकर खड़ी होगी उसने एक योजना बना ली थी उस दिन मंगल वाल था और हमेशा की तरह ही ग्रेशी के पती और आर्या उसी होटल में शाम चार बज़े मिलने वाले थे वो सबसे पहले मनोज के दफ्तर में फोन करके आर्या कपूर का फोन नंबर प्राप्त करना चाहती थी चार बज़ें से कुछ पने पहले ग्रेशी सिटी स्काई होटल की कॉफी शॉप में बैठी थी उसने मनोज और आर्या कपूर को होटल की लविं में प्रवेश करते हुए देखा दोनों ये अपने वेशाइक कपड़ों में थे दोनों के हाथ में वकीलों वाले सुटकेस थे कोई भी सुचता के शायद वो दोनों किसी व्यापारिक मीटिंग में आये थे ग्रेशी की आखों में अपने पती को उस वरत के साथ देखकर आशू आगे वो चार बजने का इंतजार करने लगी चार बजने के बाद उसने अपने पती मनोज को फोन किया उसने पुछा ग्रेशी क्यों फोन किया कुछ काम था क्या ग्रेशी ने थोड़ी सी उची आवाज में बोलना शुरू कर दिया ए बगवान मैं घर के बाहर कड़ी हूँ और दर्वाजे को लॉक लगा हुआ है मेरी चाबियां घर के अंदर ही रह गी मैं तुम्हारे आफिस में तुम्हारी चाबियां लेने आ रही हूँ क्या तुम निचे आओगे या फिर मुझे उपर तुम्हारे दफ्तर तक आना होगा मनोज की तुझे से सांसी थम गई ओ ग्रेशी क्या तुम दफ्तर के तरह आ रही हो हाँ मैं पंगर मिनिट में तुम्हारे दफ्तर पहुंचाओंगी ग्रेशी ने अपने पती की घबराई वी आवाज फिर सुनी ग्रेशी तुम नीचे कार में रहना, मैं नीचे आ रहा हूँ ग्रेशी ने फोर्म काट दिया और अपनी कॉफी पीदे लगी उसके पती का दफ्तर उस होटल से सिर्फ पांच मिनिट की दूरी पढ़ी था उसको विश्वास था कि उसके पती अकेले ही अपने दफ्तर जाएंगे और आर्या कपूर को होटल के कमरे में ही प्रतिक्षा करने के लिए कहेंगे कुछी मिन्टों में मनोज भारा आगी वो जल्दी जल्दी अपनी कार की करफ बढ़ने लगे ग्रेशी ने तुरंती आर्या कपूर का नमबर में ला दिया हेलो आर्या कपूर मैं ग्रेशी निसाई बोल नहीं हूँ मैं इस होटल की लगई में बैठी हूँ मुझे तुमको कुछ दिखाना है ये जीवन मृत्यू का प्रश्ण है ये मनोज के बारे में है तुमको शायद इसकी जानकारी नहीं है मैंने मनोज को किसी बाहने से जफ्तर भाई दिया है हमारे पास बात करने के लिए सिर्ट 20 मिनट है तुम अगर मुट पर विश्वास कर सकती हो तो निचे आजाओ मैं वो सब कुछ तुमको दिखा दूँगी ग्रेशी ने सौत दिया था कि अगर पांच मिनिट तक आर्या कपूर निचे नहीं आए तो वो ग्रेशी जिसाई मनोज निशाई की पत्नी उपर जली जाएगी और मनोज के कमरे में आर्या कपूर समय लेगी कुछ ही जन में आर्या कपूर निचे आगी ग्रेशी ने हाथ लाकर उसको अपनी तरफ बुला लिया ग्रेशी एक कोने की मीट पड़ दी उसके साथ वाली कुर्सी खा ली थी उसने आर्या कपूर को मैठाया और फिर जल्दी से बोली मैं तुम्हारे और मनोज के इस प्रेम प्रसंद के बारे में पिछले चार अफ़तों से जानती हूँ मुझे शब्का थी कि मेरे पती किसी और आरत के साथ सो रहे थे उसने वीडियो को रोग दिया और कहा वीडियो तह बहुत लंबा है पर अभी समय नहीं है ग्रेशी ने कहा एक बात तुम नहीं जानती हो आर्या कपूर तुम्हारे अलावा भी एक और आरत है उसका नाम है जानी स्पिंटू आर्या हैरान होगी क्योंकि जानी स्पिंटू उनके दफ्तर में नई आई हुई एक वकीर थी ग्रेशी ने जान भूज कर वो नाम लिया था ताकि आर्या कपूर को यकीन होने लगे ग्रेशी ने आगे कहा उनकी बात चित से मुझे व्यात हुआ कि जानी स्पिंटू को तुम्हारे बारे में मालू है मेरे पतियों जानी स्पिंटू मुझे मार डालना चाहते हैं और आरोप तुम्हारे उपर लगा जेना चाहते हैं वो दोनों मेरी संपत्ती ले लेना चाहते हैं बाद में मनोज जानी स्पिंटू से विवा करने वाला है। आध्या कपूर के चेहरे पर तो हौईय होने लगी। ग्रेशी को उसके घबराय हुए चेहरे को देखकर बहुत संतोश हुआ। फिर भी उसने का आध्या, मैंने अब तुमको सब कुछ बता दिया। तुम्हारा दोश पस इतना है कि तुम्हें एक शादी शुदा मर्द के साथ सोती हो। वो मुझको भी मारना चाहते हैं। मैं चाहती हूँ कि तुम ये वीडियो और ये तस्वीरे इत्यादी ले जाकर पुलिस को सब बता। अजानक आर्या कपूर वापिस वरतमान में आवी। वो चिलाई नहीं नहीं, पुलिस नहीं। ग्रेशी जानती थी कि वो अपने पती इंस्पेक्टर दीपत के बारे में सोत रही थी। आर्या कपूर ने फिर का, मैं इस ममले में नहीं परना चाहती। मैं जानती हूँ कि मैंने एक भेंकर बलती की है पर अंतो यह तो हम दोने की मर्जी से हो रहा था मैं किसी को छटी नहीं पहुचाना चाहती थी अब तो यह सब पागल पन लग रहा है ग्रेशी ने शांती पुर्वक का तुम्हारी मदद के बिना मेरे पास कोई भी प्रमान नहीं होगा मैं मनोज को भी फख़वाना चाहती हूँ आर्य कपुर्वन ने तुरंत कहा मैं मनोज से अपना संबन अभी पोड़ती हूँ मैं कमरे से अपना सामान लेकर जा रही हूँ मैं उसकी मुक्रे की छोड़ लूँगी और फिर उससे कभी भी नहीं मिलूँगी वोट कर खड़ी हो गई और सौरी वोट कर चले गई अचानक ग्रेसी का फॉन बज़ने लगा उसके पती मनोज का फॉन था मनोज मुझे चागी मिल गई है मेरे बैग में ही थी ग्रेसी काफी शाप में बैठी रही है और उसने आद्या कपूर को होटल से बाहर जाते हुँ देखा उसने अपना बिल मंगाया और पैसे देकर बाहर निकल गी वो नहीं चाहती थी कि जब उसके पती वापिस होटल आए ग्रेसी को बहाँ देख ले ग्रेसी अपने घर वापिस सड़ी उसके आने के लगभग आदे घंटे के बाद उसके पती भी घर आ ले है उनके चेहरे पर तनाव साफ जलक रहा था उन्हाने ध्यान नहीं दिया ग्रेसी भी उसी कमड़े में सोफे पर बैटी थी उन्हें अपना बैब मेज पर रख दिया ग्रेसी भी खास कर उसका ध्यान अकर्शित किया और फिर कुर्शी पर बैटने का संकेत किया फिर ग्रेसी भी कहा मैं तुमका कुछ दिखाना जाती उसके पती के चेहरे की चिंता और भी बढ़ी ग्रेशी ने कहा ये एक आर्या कपूर नाम की अउरत के बारे में है अचानक ये उसका पती निढाल साथ कुर्सी पर बैठ गया ग्रेशी ने कहा आराम से बैठो मोनोज मैं तुमको एक वीडियो दिखाना चाहिए किसी में मुझे ये बहिजा है जैसे ही वीडियो चालू हुआ टेलिविजन की स्क्रीन पर उन ध्रश्यों को देखकर मनोज के चेहरे पर तो हवाईयां उनने लगी मनोज ने ग्रेशी के तरफ देखा परंतु वो कहीं और ही देख रही थी ग्रेशी ने कहा वीडियो चारीस मिनिट से जाला कहा है उस फाइल में वो कालज भी है जिन पर लिखाया कि तुम दोनों कब-कब किस-किस दिन उस होटल में रंग्रलिया मनाते हो हाँ ये भी है एक चिठी तुम से पैसे वांगे है 90 लाक मुझे ये पैसे लेकर उसके पास जाना होगा वो पैसे पहुंचाने के लिए जगा कल मताया मुझे कल दो मेजे से पहले 90 लाक साहिए होगे अगर पैसे नहीं है तुम्हारे पास तुम सोच सकते हो कि क्या हो सकता है उस चिठी पर लिखी होई रकम को पढ़ने के बाद मनोज ने जीरे सका मैं तो बरबाद ही हो जाऊँगा अगर मैं पैसे ज़दूँगा तो मैं तो कंगाल ही हो जाऊँगा ग्रेशी ने शांती से का गड़बर तो तुम नहीं किया मनोज अब सिर्थ दोई काम कर सकते हो या तो पैसे ज़दो उसको या फिर पैसे मत दो आप मुझसे तलाग लग मेरी देखभाग करने वाला तो कोई भी नहीं होगा अगर उसने वीडियो इंटरनेट पर अप्लोड कर दिया वो बोली मैंने तो ये सब नहीं किया है अब तुम कोई समाल ला होगा ये सब अगले दिन इस्पेक्टर दीपक ने ग्रेशी के घर की तंटी बज़े मनोज ने दरवाजे खोला मनोज ने अपने आपको बहुत रोका नहीं तो उसने पूरी ताकत से दीपक के मुँपर एक घुसा मारी दिया होता मनोज ने ग्रिना से का आँ बोलो क्या है दीपक ने कहा पैसे कहा है और तुमारी पतनी कहा है मनोज ने कहा पैसे तुम कौन हो मैं उस औरत का पती हूँ जिसके साथ तुम सिटी होटल में हफते में दो बार सोते रहे हो मनोज भैवीत हो गया तुमको हमारे बारे में सम्माल हो है दीपक ने दिर्टा से कहा मैंने ही तुम्हारी पत्नी को वो विडियो दिया था मनोज ने कहा तुमने पर उसने तो मुझे कहा के आ रहा तुम्हारी पत्नी ने उसको वीडियो दिया था वो कहा है तुम्हारी पत्नी कहा है मनोज ने कहा वो तो 90 लाग तुमको देने के लिए लेकर आदा गटा पहले ही चली उसने कहा कि आ रहा तुम्हारी पत्नी ने तुम मेरी पत्नी के साथ होटल में सोयो और तुमने मेरी शादी बरबाद कर दी है। मैंने तुम्हारी पत्नी को वीडियो दिया और दस लाग की मांग की और चुप रहने को कहा था। मनोज हराम होकर चिला है। दस लाग पर उसने तो मुझे 90 लाग कहा था। कुछ देर तक दोनों मनोज और दीपक एक दूसरे को देखते ही रहे। फिर दीपक ने कहा जब मैंने अपनी पत्नी आर्या को पिछली रात वीडियो दिखाया वो रोने लगी। और उसने मुझे बताया के कल वो तुम्हारी पत्नी ग्रेशी से होटल में मिली थी। तुम्हारी पत्नी ने आर्या से कहा के तुम्हारा एक और लड़की से चक्कर चल रहा है। 90 लाख अपने कब्जे में कर लिये थे दीपक बेचारा भी हैरान परिशान सा खड़ा था मनोज ने कहा पर वो मेरी पत्नियां इस तरह मेरे पैसे लेकर नहीं बाग सकती दीपक ने कहा तो उसमें हम सब को बेखोफ बना दिया अब उसके पास 90 लाख है अब वो तुमसे तलाख लेगी उसको सिर्फ इतना ही करना होगा कि वो हजालत में वीडियो दिखा लेगा उसको असाद ही से तलाख मिल जाएगा वो तुमको कंगाल कर गए मनोज वकिर साथ जैसे ही दीपक अपनी कार में वैटकर जाने लगा एक ओडिकार अंदर दाखी लोगी ग्रेसी बाहर निकली दीपक हरान हो गया उसने कहा तो तुमने अपने पती के ये 90 लाख होड़ा दी नहीं मिस्टर दीपक मैं 50 वर्स के उपर की औरत हूँ सारा जीमन मनोज के साथ बिता है उसने बहुत परिष्णम से ये पैसे कमाएं मैं उसको बरबाद नहीं कर सकती ऐसी करती है तो सभी करते हैं कुछ पकड़ जाते हैं कुछ नहीं पकड़ जाते हैं मैं अपने पती से तलाख वस्टर लोगी पर अपनी शर्ट पर मेरी शर्ट यह होगी कि मैं जीवन के अंतिन सांस तक उसके साथ इसी घर में रहूँगी हम दोनों पति-पति नहीं होंगे पर साथ ही जीवन की अंतिन यात्र करेंगे खैर अपनी कहो, तुम तो अपनी पत्नी को छोड़ी दोगे तुम्हारा तलाग भी हो जाएगा मनोज, मनोज, कहां तुम? मनोज ग्रेशी को वापिस आया देखकर हैरान हो गया ग्रेशी ने कहा, इतने वर्षों तक वकील की पत्नी रही हूँ मैंने अपना केश खुजी समाधान कर लिया तुम्हारे 90 लाग को मैं दू अकाउंट में बराबर बराबर जम्ह करवाई 45 लाग तुम्हारे 45 लाग मेरे अब तुम अपनी वकाले दिखाओ और कल तलाग की अरजी देदू पर शर्त यह होगी कि तुमको जीवन भर मेरे साथ इसी घर में रहना होगा मनोर जी का अगरेशी क्या हम फिर से पहले जैसे तब ही तो कह रही हूँ कि तलाग देने के बाद तुमको इसी घर में मेरे साथ रहना होगा यह एक शर्त होगी जिस पर मैं तुमको तलाग दोगी आगे क्या होगा कोई नहीं जानता हाँ एक बात हो रहाद है मैं तुम्हारे परिष्ट्रम से कमाए हुए पैसो को किसी ब्लैक मॉलर को तो कभी भी नहीं दे सकती थी सब कुछ पहले जासा ही है हमारे बीच बस हम पती-पती नहीं है चलो अब आराम करो मैं कॉफी तैयार करती हूँ बहुत-बहुत ज़्यवाद है